Hello friends, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं SCR के बारे में। SCR क्या होता है, SCR किस तरीके से वर्क करता है और SCR का VI कर्व क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें एंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए वीडियो को एंड तक देखिए, स्टार्ट करते हैं। SCR, SCR का फुल नेम होता है Silicon control rectifier. यह हमारा Silicon से बना होता है, इसलिए Silicon control rectifier इसे कहते हैं। यह हमारा SCR का सिंबल होता है। यह हमारा डायोड की तरह ही होता है, डायोड की तरह ही होता है, डायोड की तरह ही वर्क करता है। यह है हमारा एनोड, कैथोड, गेट। बट हमारा जो डायोड होता है, डायोड में गेट नहीं होता है, उसमें दो टर्मिनल होते हैं, इसमें SCR में तीन टर्मिनल होते हैं। अभी हमारी जो करंट फ्लो होती है वो हमारे एनोड से कैथोड की तरफ फ्लो होती है और गेट हमारा SCR को ट्रिगर करने में कार्य करता है, ट्रिगर करने का कार्य करता है। अब आता है हमारा कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन देखिए, कंस्ट्रक्शन हमारे ये तीन टर्मिनल होते हैं, एनोड, कैथोड, गेट एंड तीन थ्री जंक्शन होते हैं, J one, J two, J three. अब ये हमारा J one, J two, J three तीन जंक्शन है एंड डायोड में हमारे दो जंक्शन होते हैं, J one and J two, P one N one, P two N two. अब हमारा देख लेते हैं आगे। मैं आपको टॉपिक वाइज कराऊंगी, जिस तरीके से हमारा बुक में दिया होता है, आप साथ के साथ अपने नोट्स तैयार कर सकते हैं। अगर आपको नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करूंगी। चलिए देखते हैं। SCR एक यूनिडायरेक्शनल डिवाइस है जो Silicon कंड-, सेमीकंडक्टर डायोड की तरह कार्य करती है। मतलब ये जो हमारा डायोड है, ये SCR है जो ये डायोड की तरह कार्य करता है। सेमीकंडक्टर डायोड तथा SCR में मुख्य अंतर यह है कि सेमीकंडक्टर डायोड से जो यूनिडायरेक्शनल आउटपुट प्राप्त की जाती है वह कंट्रोल नहीं होती। जो डायोड है, डायोड से जो आउटपुट निकलता है यूनिडायरेक्शनल, वो कंट्रोल नहीं किया जा सकता। जबकि SCR, जबकि SCR द्वारा 0 से 180 के बीच किसी भी पॉइंट पर आउटपुट को कंट्रोल किया जा सकता है। बट SCR जो होता है उससे 0 से 180 के बीच किसी भी पॉइंट पर हम कंट्रोल कर सकते हैं आउटपुट को। अब ये इसके लिए SCR का इम्पोर्टेंट टर्मिनल गेट का यूज किया जा सकता है। हमारा ये जो है गेट, इसके लिए हम गेट का यूज कर सकते हैं। ये हमारा इंपॉर्टेंट टर्मिनल माना जाता है SCR में। इस गेट टर्मिनल पर किसी भी समय ट्रिगर पल्स अप्लाई करके SCR को फायर किया जा सकता है। ये जो SCR में जो गेट होता है, इस गेट पर हम किसी भी समय ट्रिगर पल्स देकर हम उसे फायर कर सकते हैं SCR को, और हमारा ये SCR ट्रिगर हो जाता है। जैसे ही SCR फायर हो जाता है, एनोड से कैथोड के बीच करंट बहने लगती है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर SCR फायर होता है तो एनोड से कैथोड की तरफ करंट फ्लो होती है। इसके पश्चात गेट का कंट्रोल SCR के कंडीशन पर नहीं रहता। गेट पर से पॉजिटिव वोल्टेज की पल्स को रिमूव कर दिया जाए तो SCR कंडक्ट करता रहता है। मतलब जो हमारा जो पॉजिटिव वोल्टेज होता है उसे SCR गेट से रिमूव कर दिया जाए तो SCR कंटिन्यूअसली वर्क करता रहेगा। अगर हमें SCR को रोकना होता है, मतलब हम SCR को रोकना चाहते हैं, तो हम एनोड और कैथोड के बीच वोल्टेज या तो हटा दिया जाता है। चलिए देखते हैं, अब यदि SCR के कंडक्शन कंडीशन को रोकने के लिए यदि रोकना चाहते हैं, उसके एनोड कैथोड के बीच का वोल्टेज या तो हटाया जाता है अथवा अपोजिट पोलरिटी का वोल्टेज एनोड व कैथोड के बीच लगाया जाता है। मतलब जैसे कि हमें उसे कंडीशन ऑन कंडीशन से हटाना है SCR को, तो हम अपोजिट पोलरिटी का वोल्टेज एनोड या कैथोड के बीच लगा देंगे तो हमारा SCR ऑफ हो जाएगा। गेट पर नेगेटिव पल्स अप्लाई करके भी कंडक्ट कंडक्शन को रोका जा सकता है। मतलब गेट पर अप्लाई पल्स जो होती हैं उन्हें नेगेटिव दे दिया जाए तो हमारा ये जो होता है SCR उसको ऑफ की ऑफ अवस्था में लाया जा सकता है। अब आता है हमारा VI curve. VI curve क्या होता है? SCR SCR के एनोड वोल्टेज व एनोड करंट के बीच खींचा गया ग्राफ VI characteristic कहलाता है। जो हमारी करंट होती है एनोड करंट और एनोड वोल्टेज, उनके बीच में जो हमारा ग्राफ खींचा जाता है वो कहलाता है हमारा VI characteristic. चलिए देख लेते हैं VI characteristic कैसा होता है। ये हमारा VI characteristic है। इसे आप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आप जान सकते हैं डायग्राम्स का कितना बजट होता है। डायग्राम्स के बिना तो थ्योरी पर बहुत ही मार्क्स कम मिलते हैं, तो diagram जरूरी होता है। तो चलिए देखते हैं।
ये हमारे यहाँ पर मानेंगे हम करंट, ये हमारी हो गई वोल्टेज, यहाँ हमारा फॉरवर्ड वाइज, यहाँ हमारा रिवर्स वाइज, ये फॉरवर्ड वाइज हो गया, रिवर्स वाइज हो गया। अब यहाँ हमारा ये, ये जो है वोल्टेज, ये रिवर्स वाइज में है, सॉरी करंट, लीकेज करंट, ये हमारी करंट रिवर्स वाइज में है एंड ये करंट हमारी फॉरवर्ड वाइज में। यहाँ से हमारी ये करंट है, ये जो करंट है थोड़ा सा ये हमारे पीछे हो गई है, मतलब बैक होके फिर ऊपर की ओर फ्लो हो जाती है, मतलब आगे की ओर बढ़ जाती है। अब ये जो हमारी करंट है इसे बोलेंगे हम आई एच, मतलब आई एच होती है हमारी होल्डिंग करंट और I L, ये I L होती है हमारी लैचिंग करंट। तो मैं होल्डिंग करंट और लैचिंग करंट के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और ये हमारा होता है वोल्टेज, ये हो गया लीकेज करंट फॉरवर्ड बायस में एंड ये रिवर्स बायस में। ये हमारा ब्रेक डाउन, एक तरीके से ब्रेक डाउन होता है, यहाँ से हमारा स्टार्ट हुआ एकदम ब्रेक हो गया तो ये हमारा ब्रेक डाउन हो गया, तो ये लीकेज करंट हो गई। तो चलिए दोस्तों, ये हमारा था V I curve and V I characteristic और लैचिंग करंट एंड ये होल्डिंग करंट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बड़ा बताऊंगी। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को बाय बाय।